Hello Virgo, welcome to Arya angelic guidance. I hope आप सब अच्छे होंगे, अपने लाइफ में सब बढ़िया कर रहे होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे। आज मैं फिर आपके सामने रीडिंग लेके आई हूँ और हम देखेंगे कि आपके पार्टनर की करंट फीलिंग क्या है। चलिए आइए देखते हैं। Cards please guide Virgo. Judgement. हम्म, किसी फैसले के लिए वेट करना मुझे दिख रहा है। यहाँ आपके पार्टनर है वो हीलिंग के लिए भी कहीं ना कहीं, अ, गॉड पे हैं और ये कार्ड ये भी लग रहा है सरेंडर। यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि कोई गुड न्यूज़, अ, सुनने को मिल सकती है आपको, ठीक है। एंड ऐसा लग रहा है पूरी तरीके से सरेंडर कर दिया है उन्होंने, अ, गॉड को पूरा, एंड वो अपनी हीलिंग पर इस समय भी ध्यान दे रहे। वो चाहती है कि वो जल्द से जल्द हील हो जाए आपके partner. Six of pentacles, six of swords, eight of cups. वो आपके पार्टनर आपको छोड़ के गए हैं यहाँ पर। Four of pentacles, the moon, काफ़ी emotional, and three of wands. वो शायद आपका वेट कर रहे हैं यहाँ पर, आपके जो पार्टनर शायद आपका वेट कर रहे हैं और यहाँ पे काफ़ी इमोशनल है, वो काफ़ी इमोशनल है और वो आपसे शायद इस समय पे वो उनकी सारी एक्सपेक्टेशन शायद ख़त्म है यहाँ पर। वो आपको कुछ यहाँ पे बोलना नहीं चाह रहे हैं, ठीक है, कुछ अपने दिल की बात बताना नहीं चाहते हैं, बिल्कुल इच्छा नहीं, और वही आपको छोड़ के गए। बट मुझे ऐसा दिख रहा है कि वो अब आपसे कुछ चाह रहे हैं कि अब आप कुछ उनको जो करना था अपनी तरफ से उन्होंने किया, बट अब वो देख रहे हैं कि आप उनके लिए क्या कर सकते हो या क्या करते हो, ठीक है। अपनी तरफ से वो कुछ नहीं देना चाहते, लेकिन वो आपसे इस वक्त आप क्या करते हो उनके लिए। देखिए उन्होंने अपना पर्स यहाँ पे ऐसे छुपा रखा है, तो वो अपनी कोई फीलिंग या कुछ उन्होंने बहुत कर लिया, अब वो चाहते हैं आप उनके लिए क्या करते हो, आपके मन में उनके लिए क्या फीलिंग है, क्या स्थान है, वो ये देखना चाहते हैं, ठीक है। इस समय वो काफ़ी इमोशनल है एंड वो अपनी हीलिंग चाह रहे हैं। आप देख सकते हैं ये दोनों कार्ड ही काफ़ी डार्क में हैं, राइट। वो आगे बढ़ तो रहे हैं, ठीक है, वो आपको छोड़ के तो गए हैं, वो रोशनी उनको लगा कि आपसे दूर जाने से शायद उनकी लाइफ में कुछ ब्राइटनेस आएंगी, वो आगे बढ़ तो गए हैं बट स्टिल आपको कहीं ना कहीं वेट कर रहे हैं आपके पार्टनर, ठीक है। आइए देखते हैं और क्या मैसेजेस हैं यहाँ पे। कम्युनिटी, यहाँ मुझे ऐसा दिख रहा है कि कम्युनिटी यहाँ पे, अ, सोसाइटी, सोसाइटी मतलब यहाँ पे कम्युनिटी में से यहाँ पे फैमिली, ठीक है। एक और कार्ड है इस डेक से जो कि यहाँ पे फैमिली का दिखाता है, तो यहाँ मुझे आप फैमिली, अ, दिख रही है आपके लिए कि यहाँ फैमिली इन्वॉल्वमेंट है यहाँ पे ज़रूर, जिसकी वजह से ये दूरियाँ यहाँ पे मुझे दिख रही आई है। वॉकिंग अवे अगेन यहाँ पे ये कार्ड, ये कार्ड दोनों, हो सकता है कुछ ऐसा हुआ है जिसकी वजह से उनको आपसे दूर जाना पड़ा है। उनका ये सोचना कि मुझे अब यहाँ नहीं रहना, आपसे दूर जाना है, ये डिसीज़न ज़रूर ऐसी कुछ चीज़ है जो उनको हर्ट कर चुकी है। कोई एक्सपेक्टेशन उनकी बहुत ज़्यादा टूटी कि अब वो आपसे उस तरह का कुछ रख नहीं पा रहे हैं, हम उनको अपने दिल की बात बता नहीं पा रहे हैं आपको, ठीक है। ऐसा नहीं कि प्यार नहीं है, बट वो आपको अपनी दिल की बात भी अब नहीं बता पाएंगे, ऐसा लग रहा है।
Pay attention. शायद आपको जैसे कि एक माँ होती है अपने बच्चे पे ध्यान रखती है, कहीं बच्चा इधर उधर ना चला जाए, छोटा है अभी, वैसे मुझे लगता है यहाँ पे आपको अपने रिलेशनशिप पे ध्यान देने की ज़रूरत है। दूसरा, अगर आप आपकी वाइफ और आपके बच्चे, मतलब आपका बच्चा भी है वो भी वो लेके गई हैं, तो मुझे लगता है कि आपको इन पर ध्यान देने की ज़रूरत है। वो यही चाहती शायद आप उन पर ध्यान नहीं देते, इस वजह से ही वो शायद आपसे दूर गए हैं। या तो आपको अपने रिलेशनशिप पे ध्यान देने की ज़रूरत है, जैसे एक माँ अपने बच्चे पे ध्यान देती है, वैसे आपको अपने रिलेशनशिप पे ध्यान देने की ज़रूरत है, जिसकी वजह से ये रिलेशनशिप आपके हाथ से चला गया है। सबमिशन, यहाँ पे आपसे कहा जा रहा है अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलिए, क्योंकि कोई भी रिलेशनशिप को निभाने के लिए अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलना पड़ता है। उस चिड़िया को पिंजरे में ही, उसका पिंजरे का दरवाज़ा खुला हुआ है, लेकिन उसको उस पिंजरे में ही रहना ही अच्छा लग रहा है, ठीक है। अगर ऐसा रहेगा तो फिर वो अपनी लाइफ आगे की कैसे जिएगी, वो पूरी दुनिया कैसे देखेगी, आप और एक्सपीरियंस लाइफ के ले ही नहीं पाएंगे, ठीक है। वो, वो जो एक, एक, एक हस्बैंड बनते हैं, मैरिज करते एक हस्बैंड बनते हैं, फिर एक फादर बनते हैं, फिर ग्रैंड फादर बनते हैं, ठीक है। करियर में कुछ कर लिया तो वो, तो मतलब लाइक ऐसा लगता है कि वो सारे एक्सपीरियंस आप नहीं कर पाओगे अगर वो चीज़ें आप, आपको लग रहा है मैं अपना कंफर्ट जोन में ही रहूँगा, मैं नहीं बदलूंगा या मैं नहीं बदलूंगी, तो ऐसा नहीं होता है यहाँ पर, ठीक है। और आपके पार्टनर का भी मुझे दिख रहा है उन्होंने अपने आप को कंफर्ट जोन में बांध लिया है, ठीक है। मुझे, मुझे नहीं लग रहा है कि वो कुछ और एक्टिविटी कर रहे हैं, उनको अभी हीलिंग की ज़रूरत है। जैसे कि आपका पहला कार्ड हम बताया था, वो हील हो रही हैं इस समय पर या हील हो रहे हैं, ठीक है। आइए देखते हैं आइडियलिज्म। यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि डिटैचमेंट, दोनों ही शायद इस चीज़ में लगे हुए हैं, आप और जो माय गॉड इलेवन इलेवन का ये देखना आप, इलेवन इलेवन, इलेवन इलेवन आप देख रहे हैं, my God, बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल नंबर है यहाँ, कोई तो डोर ओपन हो रहा है, ठीक है। मुझे ऐसा लग रहा है कि आप दोनों को आइडियलिज्म से भी ऐसा लग रहा है कि आप दोनों को एक दूसरे को रिस्पेक्ट देना है, वो वैल्यू देना है आप दोनों को एक दूसरे को रिलेशनशिप में, तभी वो चीज़ें आगे बढ़ पाएंगी। जैसे आप देख रहे हो ये पानी, मुझे ऐसा दिख रहा है कि थोड़ा सा आपको इन्वेस्टमेंट करने की ज़रूरत है अपने रिलेशनशिप में। दूसरा डिटैचमेंट, शायद आप दोनों ही यही चीज़ कर रहे हो, डिटैचमेंट, एक दूसरे से डिटैच होना चाहते हो कि मुझे उसकी याद ना आए, मैं उसके बिना रह सकता हूँ या उसके बिना रह सकती हूँ, ठीक है। और ये प्रक्रिया अभी आप लोगों ने शुरू कर दी है, वो डिटैचमेंट शायद ज़रूरी भी है शायद आप दोनों के लिए, आप दोनों के रिश्ते में, ठीक है। जैसे कि आप लोग के आगे जो आने वाले चैलेंजेस है उसमें ये है, ये हेल्पफुल हो सकता है आपके लिए। गिफ्ट, कोई तो तोहफ़ा है जो आपको मिलने वाला है, बट आप उस पर ध्यान नहीं दे रहे हो उस समय, इस समय पर। पाथवे, आपको रास्ता दिखाया जाएगा, आपको रास्ता दिखाया जाएगा, लेकिन कोई तो तोहफ़ा है जो आपको मिलने वाला है, ठीक है। और आपको रास्ता दिखाया जाएगा कि आपको क्या करना है वो गो। तो ये यहाँ पे आपकी रीडिंग है। अगर आपको अच्छी लगती है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब my channel तक नहीं किया है तो, और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching.